नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का हमारे DHAKAD CONCEPT के चैनल पे। और आज से एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं हम। और जी हाँ, बिल्कुल सही पढ़ रहे हो आप लोग कि बजट कैसे बनता है। तो आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि हमारा जो वित्त मंत्रालय है वो बजट कैसे बनाता है। तो आपके सामने जो ये बिल्डिंग दिख रही है बच्चों, ये है नॉर्थ ब्लॉक और ये दिल्ली में स्थित है। दिल्ली में नॉर्थ ब्लॉक जहाँ पर वित्त मंत्रालय है और इसी जो बिल्डिंग है इसके तहखाने में बनता है बजट। तो देखिए, बड़ी रोचक कहानी है बजट की हमारी। तो बजट जो बनाने का काम है वो वित्त मंत्रालय के द्वारा और वित्त मंत्री जी की देखरेख में होता है। तो देखिए, बजट बनाने के जो निर्माण की प्रक्रिया है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं उसके ऊपर बात करते हैं। तो देखिए, बजट के लिए सबसे पहले परिपत्र जारी किया जाता है, यानी कि सरकार के द्वारा जब बजट पेश होता है उससे पाँच से छः महीने पहले, यानी कि हम बात करें अगस्त सितंबर के महीने में सरकार एक परिपत्र जारी करती है और सारे मंत्रालय से पूछती है कि भाई आपके खर्चे का अनुमान क्या है, क्या है खर्चे का अनुमान है वो आप मुझे बताइए। फिर जितने भी सारे विभाग हैं, जो भी मंत्रालय हैं, वो अपने खर्चों का ब्यौरा लेटर के माध्यम से अपने सचिव सचिव लोगों के माध्यम से मंत्रालय यानी वित्त मंत्रालय को भेजते हैं और वित्त मंत्रालय फिर उनके राजस्व का अनुमान लगाती है। क्या करती है? राजस्व के अनुमान लगाती है। फिर उसके बाद उनके उनकी आय और व्यय की जांच होती है। फिर बजट बनाने में सबसे महत्वपूर्ण तथ्य होता है बच्चों घाटे का अनुमान, जिसे हम राजस्व घाटा, फिस्कल डेफिसिट कहते हैं इंग्लिश में, उसकी बातचीत होती है। फिर उस घाटे को कितना कम किया जाए, ये सारी बातें होती है। राजस्व का आवंटन किस तरीके से करना है, ये बातें होती है। तो इस तरीके से ये सारी की सारी प्रक्रिया हमारे सितंबर के महीने से शुरू होती है और दिसंबर तक आकर रुक जाती है। इस टाइम पीरियड में ये सारा डिसाइड कर लिया जाता है कि भाई बजट के अंतर्गत क्या-क्या प्रावधान होंगे। इसके बाद सरकार कुछ इन लोगों से भी बात करती है, ये कौन है? तो देखिए, ये हमारे देश के अंतर्गत उद्योग जगत के बहुत बड़ी सभाएं हैं, इनको हम एक ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन कह सकते हैं। सरकार फिक्की से भी बातचीत करती है कि भाई हम उद्योग के लिए क्या पॉलिसी बनाएं। फिर इससे भी बात होती है भारतीय उद्योग परिसंघ से, और सबसे महत्वपूर्ण योगदान होता है नीति आयोग का। तो देखिए, फिर उसके बाद दिसंबर के महीने में इनसे भी बातचीत होती है। फिर इसके बाद सरकार है ना अपनी वेबसाइट पे आम जनता से भी सुझाव मांगती है, आम जनता से भी सुझाव मांगती है। सरकार कहती है कि भाई आप हमें सजेशन दीजिए, आपके दिमाग में कोई आइडियाज़ हैं तो वो बताइए ताकि हम बजट बनाने में पारदर्शिता रख सकें। फिर ये सारी प्रक्रिया होने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है हलवा। ये होता है हलवा सेरेमनी। तो मोस्टली ये हलवा सेरेमनी जो है जनवरी के महीने में, और जैसे अभी अभी वर्तमान में बजट पेश होता है हमारा एक फरवरी को, तो जब बजट पेश होता है उससे 10 से 12 दिन पहले हलवा सेरेमनी होती है। ये होती क्या है? तो अब देखो, बजट के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें करनी थी वो सब तैयार कर लिए। अब अधिकारियों को हलवा खिलाया जाएगा, फिर उसके बाद उन अधिकारियों को अगले 10 से 15 दिन के लिए इस नॉर्थ ब्लॉक के तहखाने में बंद कर दिया जाएगा। बिल्कुल वो लोग दुनिया से कट जाएंगे। क्यों? क्योंकि अब बजट जो है ना वो प्रिंट होगा, तो प्रिंट होने की प्रक्रिया इसके नॉर्थ ब्लॉक में होती है और 10 दिन तक ये प्रक्रिया चलती है। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद बजट पेश करने वाला दिन आ ही जाता है, यानी 1 फरवरी को। 1 फरवरी को वित्त मंत्री जी कार्यालय आते हैं और अपने अधिकारियों के साथ, जैसे देखिए ये वित्त सचिव है हमारे, वित्त सचिव, इसके बाद इनके सहयोगी मंत्री भी साथ में होते हैं और ये chief economic adviser, chief economic adviser से मुख्य आर्थिक सलाहकार हम कहते हैं। तो ये सारे लोग मिलकर, अ, जो बजट का जो खाका है वो लेकर निकलते हैं। किधर जाते हैं? तो वो सबसे पहले जाते हैं राष्ट्रपति के पास। कहाँ पर? राष्ट्रपति के पास। यानी कि 10 बजे के आसपास ये लोग राष्ट्रपति के पास पहुंचते हैं और राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाती है। उसके बाद ये लोग कहाँ जाते हैं? तो उसके बाद ये लोग संसद भवन जाते हैं जहाँ पर बजट पेश करना होता है। उससे पहले एक कैबिनेट की छोटी सी बैठक होती है और वित्त मंत्री जी कैबिनेट मंत्रियों को ये बता देती है कि भाई बजट में इस तरीके के छोटे मोटे जो भी प्रावधान हमने किए हैं वो एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन यानी 5 मिनट का होता है, ज़्यादा नहीं होता है। फिर उसके बाद 11 बजे ब-, बजट पेश किया जाता है। जब र-, राष्ट्रपति से मिलने जाते हैं उस टाइम ये बजट की सारी कॉपियां संसद भवन लाई जाती है, क्योंकि जब बजट जब पेश किया जाता है उस टाइम ये स-, जो कॉपियां हैं सभी मंत्रियों के पास पहुंचती है। आगे बात करते हैं। देखिए अब ये तो बजट निर्माण की प्रक्रिया के बात कर ली, अब कुछ तथ्यों के बारे में जान लेते हैं। तो हमारे देश में जो सर्वप्रथम, तो देखिए बजट शब्द का जो प्रयोग है वो फ्रेंच भाषा से लिया हुआ है, बॉगट से। किससे? बॉगट से, जिसका मतलब होता है चमड़े का बैग। और हमारे जो संविधान है उसमें बजट शब्द नहीं है, ध्यान रखना। संविधान में क्या लिखा हुआ है? वार्षिक वित्तीय विवरण, यानी annual financial statement, annual financial statement कहते हैं। और ये अनुच्छेद 112 में है। किसमें है? अनुच्छेद 112 में। उसके बाद अगर बात करें तो सर्वप्रथम जो बजट पेश किया गया था वो किया गया था 1860 में। किसके द्वारा? तो देखिए जेम्स विल्सन द्वारा। बजट जो बनने की प्रक्रिया है वो इस समय शुरू हुई। अब आगे क्या हुआ, 1921 में एक कमेटी बनाई जिसका नाम था एकवर्थ कमेटी। उस कमेटी ने ये सजेशन दिया कि हमें बजट, रेल बजट है उसको अलग करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि रेलवे का भार ज़्यादा हो गया। जो टोटल बजट होता था ना उस टाइम, उसमें 70% पैसा रेलवे का होता था, तो इसीलिए उसको अलग कर लिया गया। आगे क्या हुआ, फिर देश आज़ादी से पहले, यानी ध्यान रखना आज़ादी से पहले अंतरिम सरकार का जो बजट पेश किसने किया था? लियाकत अली खान ने। किसने? लियाकत अली खान ने। मगर आज़ाद भारत का जो पहला बजट है वो आर के षणमुख शेट्टी ने किया था। किसने? षणमुख शेट्टी ने। सर्वाधिक बजट पेश किया हमारे मोरारजी देसाई साहब ने। कितनी बार? 10 बार। रिकॉर्ड है ये इनके नाम। और देश की जो प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हैं, इन्होंने भी बजट पेश किया था, क्योंकि वो एक बार, अ, अतिरिक्त प्रभार के साथ वित्त मंत्री रह चुकी है। अब देखिए रोचक तथ्य, वर्ष 2000 से पहले क्या होता था बच्चों, शाम को पाँच बजे, ये अंग्रेजी पद्धति के हिसाब से हम शाम को पाँच बजे पेश करते थे, मगर वर्ष 2001 में अटल बिहारी सरकार, जो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार है, उसने टाइम बदल दिया और सुबह ग्यारह बजे होते हैं। और जो ये, ये जो सबसे पहला जो नसीब था ना, ये था यशवंत, यशवंत सिन्हा। उस टाइम के जो वित्त मंत्री थे यशवंत सिन्हा पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सुबह ग्यारह बजे बजट पेश किया था। तो इस तरीके की ये सारी कहानी है हमारे बजट की। और देखिए ये हैं षणमुख शेट्टी जो हमारे पहले वित्त मंत्री थे। अब देखिए वर्ष 2000 में, वर्ष 2016 में एक कमेटी बनी थी जिसका नाम था विवेक देबरॉय। इस कमेटी ने कहा कि भाई जो हम जो रेल बजट अलग से पेश कर रहे हैं उसको अब कॉमन कर लेना चाहिए, तो वापस उसको कॉमन कर लिया गया। कब से? वर्ष 2017 से अलग से रेल बजट पेश नहीं होता है। वर्ष 2017 से अलग से बजट पेश नहीं होता है। तो कौन सी कमेटी थी? विवेक देबरॉय। इसमें इकोनॉमिक सर्वे भी आता है। तो अब देखिए मैं आपको बता देता हूं, 31 तारीख को हमारा संसद का, 31 जनवरी को संसद का सत्र शुरू होगा। संसद के सत्र में सबसे पहले राष्ट्रपति का भाषण होता है, राष्ट्रपति का अभिभाषण, उसके बाद सब, सबसे पहले इकोनॉमिक सर्वे पेश किया जाता है और दूसरे दिन यानी 1 फरवरी को बजट होता है। तो ये सारी की सारी कहानी मैंने आपको बताई है। अब बजट में क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो हम 1 तारीख को पता लगाएंगे। तब तक के लिए अगले वीडियो में मिलेंगे हम आपसे। Good night, bye bye.